Hello everyone, welcome you all at Locaster Unlimited Study Zone तो batch चल रहा है युवराज batch और यहाँ पर हम continue करने जा रहे है TENS का test paper 3 और इसमें हम पढ़ेंगे present perfect tense यहाँ पर जो हम test questions लेके आएंगे वो present perfect tense क्यों होंगे इसमें सभी negative, interrogative या और negative, interrogative हम सब का सब कवर करेंगे WH questions भी कवर करेंगे, affirmative भी start करेंगे तो चलिए start करते हैं आज की class number 11 को 10 का test number 3 युवराज batch की classes है दोस्तों तो चलिए सबसे पहला देखिए exercise 6 पर आजाईए आप लोग इसके पहले हमने आपको exercise 5 तक करा दिया था चलिए मैं अपना ग्रह कार कर चुका हूँ बताइए मैं अपना ग्रह कार कर चुका हूँ बिल्कुल सही, I have done my homework उसने मुझे वह किताब दे दी है, उसने मुझे वह किताब दे दी है बताइए क्या होगा, उसने मुझे वह किताब दे दी है, He has given me that book. तो आपने कहा, He has यह यह शी दोनों ही चल जाएगा, has given me, वह किताब बोला है यहाँ पे, तो वह किताब पर्टिकुल लिए तो आप बिल्कुल से यहाँ पे, जो है, that book, वह किताब, He has given me that book. अगर केवल किताब लिखा होता तो दबुक आती, बड़े यहाँ पर आपके पास कहाएगा, that book, क्योंकि बोला है, वह किताब, वह किताब, वह किताब, उन्होंने मुझे देख लिया है, तो दे है, दे के साथ, तो हैव लगेगा, बिल्कुल सही, दे हैव सीन मी, अगला कॉश्चन बताएए, मैं एक किताब पहले ही लिख चुका हूँ, I have already written a book, I have written a book already, या I have already written a book, दोनों सही है, ओके, तो आपने बताया, I have written a book already, या already written a book, बिल्कुल सही है, चलिए, next देखिए, उन्होंने अपना खेत जोत लिया है, उन्होंने अपना खेत जोत लिया है, उन्होंने अपना खेत जोत लिया, बताएए क्या होगा, आपने कहा, आज मैंने एक हवाई जहाद देखा है आज और वो जाएगा दोनों से हैंICE तो क्या लातलोगे से ट्रेट लोगये से स्टार्ट किज़ेंग ट्रेट ट्रेक्ट परिस्ट आज व्यॺंट इस त्राइव मामेंन आज 줄क्त में या कि मैं अश्ड करया है वे स्युक्त परिस्ट bon dv I have seen an airplane today बिल्कुल सही है बिल्कुल सही है चलिये बिल्कुल सही है बिजलि भाग गई है बिजली भाग गई है बताऀए क्या होगा ब identifies ओक्या में आपने कहा है electricity has run away देखिए यहाँ पर बिजली run away कोई दोल लगा के भागने वाली बात नहीं है बिजली याने की light ओके और light जो होती है अपने पैरों से दोल लगा के भागती नहीं है है ना light जो होती ही चली जाती है इसमें आपको अपना common sense इस्तार करना पड़ेगा, यहां पर आएगा electricity has gone out, चले जाना मतलब gone out, तो यहां पर चली गई है, भाग गई है, तो भाग जाने को बोलते हैं, यह चले जाना याने कि gone out, तो क्या बनेगा electricity has gone out, और देखिए, electricity के साथ has लगा है, क्या लगा है, has, मतलब कि electricity को क्या consider किया गया, singular, क्या consider किया गया, singular, light तो वैसे बहुत लोगों क्या जाती है, जैसे मैंने बता था, पुलिस को भी singular consider किया गया है, यादा है, आर्मी को भी consider singular किया गया था, यादा है, ऐसे electricity को भी singular माना देखिए catch तो लगेगा नहीं क्योंकि catch फर्स्ट फॉर्म होती है, catch की थर्ड फॉर्म लगेगी caught, क्या लगेगी caught, हाँ आपने आप पुलिस has caught the thief, तो देखिए मैं आपको एक जीर यहां पर बताने जाओंगे, पुलिस जो है, पुलिस को आप singular में भी ले सकते हैं और plural में भी ले सकते हैं, तो यहां पर पुलिस has भी लगा सकते हो, या पुलिस have भी लगा सकते हो, आप has भी कर दो तो कोई दिक्कत नहीं है बट यहाँ पर यदि have लगा रहे तो मतलब क्या मिनिंग जाए काफी सारे लोग आए हैं क्या है चोर को पकड़ने काफी सारे लोग आए हुए हैं चलिए next देखते हैं अगला उसने अख़बार फेंग दिया है उसने अख़बार फैंग दिया बट ही क्या होगा अगला राजू ने अपनी सफेथ कार बेच दी है वाइट काऊ लेट सी राजू है वाइट कार बिल्कुल सही है तो राजु ने अपनी सफेद कार बेच दी है राजु है सोल्ड हिस वाइट कार ओके नेक्स दीखिए शिक्स नंबर पर जाते हैं हम लोग अब ओके एक्सरसाइज नंबर हम लोग क्या है यहां पर पर जा स्कार खर mor अब हम करेंगे नेगेट वके घैस तो हमने हमने अफर्मेटिब टैप की टैंज कर लिये हमने अब चलिए देखते हैं नेगेटिब टैप के टैंज आ चुके शुके हैं वह भी प्रिजेंट पर्फेक्ट में निगेटिब टैप कुटेंज है exercise number seven को हम continue करते हैं चलिए आज राहुल school नहीं गया है बताए आज राहुल school नहीं गया है देखे तुड़े आप पहले लगाते हैं आप तुड़े बाद में लगाई ए हाँ राहुल has not go to school today चलिए चेक करते हैं आज राहुल school नहीं गया है का क्या होगा देखिए today Rahul has not go to school अगर आप today लगाते हैं पहले तो comma जरूर लगाईए okay today लगाने के बाद एक आज के बाद comma लगेगा फिर Rahul has not gone, क्या आपने बोला go to school तो बिल्कुल गलत बोला है वर्ब की third form आएगी okay है ना तो क्या हैगा यहाँ पर go to school आएगा क्या हैगा go to school क्योंकि present perfect का negative चल रहा है और आपको पता है कि इसमें सब में क्या आता है वर्ब की third form today Rahul has not gone to school चलिए next देखिए मैंने कभी ताज महल नहीं देखा है देखिए दा ताज महल आपके क्याएगा I have never seen the ताज महल चलिए next देखते हैं नौकर बाजार से सबजी नहीं लाया है नौकर दा सर्वेंट नौकर बाजार से सबजी नहीं लाया है बिल्कुल सही है देखिए अपने बॉट अगर बुला तो उसको बॉट करिए क्योंकि बॉट जो होता है वो होता है B-O-U-G-S-T बॉट यहने खरीदा बॉट यहने खरीदा और एक होता है बॉट तो बॉट यहने लाया बॉट यहने लाया बॉट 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 और बाई का बनता है अगर आप बाई की बात करेंगे B-U-Y तो buy से बनेगा bot, क्या बनेगा बाई से, bot, और अगर आप bring से बात करेंगे, तो bring से आपका brought बनेगा, bring से क्या बनेगा, brought, so b-r-o-u-g-s-t, so bring brought brought, brought बनता है, so the servant has not brought vegetable from the market, the servant has not brought vegetable from the market, वह अभी तक railway station नहीं पहुचा है, वह अभी तक railway station नहीं पहुचा है, He has not reached the railway station, reached the railway station, अभी तक, अभी तक नहीं पहुचा है, yet now, बिल्कुल सही है, तो देखेंगे, इसका क्या conversation बनेगा, He has not reached the railway station yet, yet लग गया है, तो now मत लगाए, yet यने, अभी तक, yet यने, अभी तक, okay, He has not reached the railway station yet, okay, ठीक ना, yet, तो अभी तक के लिए, आपको क्या लगाना पड़ेगा, तो copy में लिख लिए जब बना करके, आप बहुल सकते हैं, अभी तक के लिए, yet लगता है, क्या लगता है अभी तक के लिए, yet लिख लिए इसको, copy में आप अभी तक के लिए, yet लगता है, He has not reached the railway station yet, He has not reached the railway station yet, He has not reached the railway station yet, even, कल मैंने बता था, फिर भी, even, even, है ना, even, कल मैंने बता था, even, बताया था, yes, even, yes, चली, next, देखते हैं, यहां है, यहां कोई नहीं आया, okay, simple है, यहां कोई नहीं आया, बताये, no one has come here, okay, बिल्कुल सही, no one has come here, याद रखेगा, no one को, each को, सब को singular में काउंट किया जाता है, किसमें काउंट किया जाता है, singular में, ठीक ना, yes, so no one को, singular में, यहां पे have नहीं लगता है, has लगा, आपने भी, no one has come here, no one has come here, चलिए, next देखते हैं, उसने यह किताब अच्छे प्रकार से नहीं पड़ी है, उसने यह किताब अच्छे प्रकार से नहीं पड़ी है, हाँ, देखी, अब यहाँ पर अच्छी प्रकार का सुंदरता की बात नहीं हो रही है, ठीक से काम करना, तो व has not read this book, she has not read this book properly, बिल्कुल सही है, यहां पर properly लगेगा, nicely, सुन्दरता के लिए अच्छे तरीके से होता है न, so she has not read this book properly, बिल्कुल सही, full marks मिलेंगे आपको, उसने यह है, बंदर पेड़ पढ़ नहीं चढ़ा है, बंदर पेड़ पढ़ नहीं चढ़ा है, the monkey, okay, देखते हैं, the monkey has not climbed, okay, on the tree, फिर से यहां पर into कर दिया, बिल्कुल गलत है, यहां पर, यहां पर क्या आएगा, on the tree, okay, the monkey has not climbed on the tree, या climbed tree भी चल जाएगा, है न, बताया था मैंने, climb tree, उन्होंने फूल नहीं तोड़ा है, दे, has नहीं आएगा भाई सब, दे के साथ तो have लगेगा, they have not plugged the flower, बिल्कुल सही है, they have not plugged the flower, चली, सुनार ने अंगूठी नहीं बनाई है, सुनार ने अंगूठी नहीं बनाई है, the goldsmith, has not, make the ring, अच्छा, make आएगा की made आएगा, made आएगा, है न, third form है, the goldsmith has not made the ring, ओकी, अगर आपने make लगाया है, तो आपको zero मिलेंगे, और अगर आपने made लगाया है, तो आपको full marks मिलेंगे, the goldsmith has not made the ring, ठीक है, next देखिए अगला, master जी ने part नहीं पढ़ाया, part को lesson बोलते हैं, क्या बोलते हैं, lesson, yes, the teacher, the teacher has not taught the lesson, बिल्कुल सही, the teacher has not taught the lesson, exactly, guys, तो बहुत अच्छे तरीकी से आपने negative कर लिया है, अब आई ये देखते हैं, interrogative की तरफ बढ़ेंगे हम, okay, interrogative इसके बाद हम देखेंगे, ये आचुके हमारे पास interrogative, ये देखिए exercise number 8, तो अब हम guys ready है, exercise number 8 करने के लिए, चलिए पहला उठाते हैं question, क्या तुमने कभी ताज महल देखा है, अब देखिए, यहाँ पर आप देख करके आपको समझना पड़ेगा कि ये कौन सा sentence है, देखिए, क्या तुमने कभी ताज महल देखा है, question mark तो है, साथ में देखिए, देखा है, ये present perfect है, क्या तुमने कभी ताज महल देखा है, है ना, देखा था अगर होता, तो फिर क्या हो जाता, वो past हो जाता, बट है लगा है, और बड़ा A की मात्रा, बड़ी E की मात्रा, A है, E है, A है, O है, चुका चुकी, चुके हैं, तो इन सब में पहचान होती है, ये perfect होते हैं, क्या होते हैं, present perfect होते हैं, क्या मास्टर जी क्लास में पहुँच चुके हैं, क्या तुमने नया मोबाइल खरीद लिया है, कैसी बात कर रहो भाई, हैव यू आएगा, यू के साथ हैव लगता है, खरीदने को क्या बोलते हैं, purchased, या have you bought a new mobile, दोनों सही है, क्या तुमने वह कार बेच दी हैं, बहुत ही सिंपल, have you sold that car, बिल्कुल सही है, have you sold that car, अच्छा वह कार बोला है, और that नहीं लगाया है, बिल्कुल लगाना पड़ेगा, have you sold that car, क्या सूरज पूरब में निकल चुका है, क्या सूरज पूरब में निकल चुका है, has the sun, rise, rose risen, has the sun risen from the east, सूरज देखे, पूरब में है, in the east, has the sun risen in the east, ठीक ना, में बोला है, अगर से बोला होता है यहां से, तो क्या लगता, from लगता, बट में बोला है तो in लगेगा, has the sun risen in the east, मैं आपको बता दूँ यहां पर, rise, यानि उगना, rose, second form, और third form इसकी क्या है, risen, ओके चलिए, next देखते हैं, क्या आपका लड़का इसकूल गया है, क्या आपका लड़का इसकूल गया है, has your boy और, अच्छा, की have your boy और, सुची जरा, has your boy, has your boy gone to school, ओके, चलिए देखिए, आपने कहा, has your boy gone to school, बिल्कुल सही बात है, has your boy, देखिए, लड़का एक ही है, बिल्कुल सही, आपका लड़का, आपका लड़का इहां पर, singular है, आपका लड़का इहां पर, singular है, बच्चे, confused हो जाते हैं, देख करके, you लगा है, मतलब have लग जाएगा, भाई, आपका नहीं, क्या तुम कभी दिल्ली गए हो, आपने कहा, have you ever gone to Delhi, let's see, have you ever gone to Delhi, बिल्कुल सही है, have you ever gone to Delhi, चली, नेक्स देखते हैं, अगला है, क्या शेर ने हिरन को मार दिया है, क्या शेर ने हिरन को मार दिया है, क्या शेर ने हिरन को मार दिया, बताई क्या होगा, has the lion, killed the deer, देखते हैं, so has the lion killed the deer, बिल्कुल सहीं deer की स्पिलिंग देख लीजिए, D-E-E-R, ओके, D-E-E-R, और ये डियर होता है, D-E-A-R, इस डियर का मतलब होता है, have we reached too far now too far now क्योंकि यहां पर अब की बात कही गई है और बहुत दूर को बोलते है too far copy में लिख लीजे बहुत दूर को बोलते है too far have we reached too far now have we reached too far now have we reached too far now बहुत दूर को क्या बोलते है too far too far बहुत दूर याने की too far have we reached too far now नेक्स देखते हैं क्या राधा ने एक बहुत मधुर गीत गाया बताईए अच्छा देखें आपने सिंग बोल दिया सिंग तो पहले चीज होगा नहीं सबसे पहले सिंग की थर्ड फॉर्म होती सिंग, सैंग, संग सिंग, संग है राधा संग हाँ, है राधा संग अवेरी स्वीट संग, लेट सी दा आंसर है राधा संग अवेरी स्वीट संग, कॉशन मार्क बिल्कुल सही आपने बताया है राधा संग, बस आपने सिंग बोला था तो संग लगाईएगा, ओके और परफेक्ट में दोस्तों, तो यह हमने एक्सराइज नंबर एट कर लिये है राधा संग अवेरी स्वीट संग अब चलते हैं एक्सराइज 9 के उपर, ओके और यहाँ पर हम देखेंगे, डबलु एच टाइप कौन से टाइप बिटा, डबलु एच टाइप कौमा लगाना पड़ेगा, और नहीं तो बाद में भी टूडे आ सकता है, आज तुमने स्कूल में क्या देखा है, बताइए आज तुमने स्कूल में क्या देखा है, तो सबसे पहले बात क्या है कौन सा क्वेश्चन है, कौन सा फॉर्मेट है सबसे पहले कौन सा format है देख करके, अभी तो अपन पढ़ रहे हैं कि present perfect है, है ना, तो देखा है, मतलब आज की बात हो रही है, आज तो वैसे भी लिखा हुआ है, देखा है, मैंने बता है था, A है, E है, A है, मतलब क्या यह present perfect में यह interrogative है, बता यह क्या होगा इसका, बोली English क होगी इसकी, yes, what have you seen today, what have you seen today, हाँ, अच्छा, और school कहां गया भाई, in the school, okay, what you have seen today in the school, यह today करके भी बना सकते हैं, आप, okay, दोनों तरीके हैं, okay, क्या बनेगा देखे, today, what have you seen in the school, today, what have you seen in the school, okay, so today, what have you seen in the school, बिल्कुल सही है, चले, आज पहले घंटे में किस ने पढ़ाया, आज पहले घंटे में किस ने पढ़ाया, बताईए, हाँ, देखी, यह आज है तो today पहले भी लगा सकते हैं, यह बाद में today आएगा, पहले घंटे में किस ने पढ़ाया, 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 पहले घंटे मैं first hour भी कर सकते है, period की जए किया है, first hour, okay, so who has taught in the first hour today, clear, चले, next, देखते हैं, यह सब किसने किया है, यह सब किसने किया, यह सब बोलते है, all this, हाँ, किसने को क्या बोलेंगे, who, हाँ, who has, हाँ, who has done this all, you said, who has done this all, but I मैंने बताया था, क्या बोलते है, all this, who has done all this, who has done all this, ठीक ना, ठीक ना, और वैसे बोल चाल की भासा में this all भी बोला जाता है, तो गलत नहीं है, मैं नहीं कहूंगा, मैं भी खुद भी this all बोलता हूं, all this या this all, दोनों एक ही meaning को refer करता है, okay, who has done all this, but अच्छा है आप आदर डाली, all this, सभी कुछ आईए है, पूरा, यह सब कुछ को क्या बोलते है, all this, क्या बोलते है, all this, चलिए, अगला बताईए, तुमने यह 100 का नोट किस से लिया है, तुमने यह 100 का नोट किस से लिया है, दिखें, मैंने आपको बताया था, to whom का मतलब होता है, जिस से, to whom का मतलब क्या होता है, जिस से और अगर आप किसे की बात कर रहा हूँ तो whom है ना बताएए हाँ whom to whom to तो कुछ होता ही नहीं है whom तुमने यह 100 का नोट किस से लिया है तो whom से आपने स्टार्ट कर दिया चली देखिए तो इसमें आपको कोई माक्स नहीं मिलेंगे whom have you taken whom के बाद क्या आएगा have बताय था ना whom के बाद क्या आएगा have फिर इसके बाद subject आगया you you के बाद वरब आगी taken this 100 रुपी note ओके तो copy में इसको note करिए whom have you taken this 100 रुपी note चलो इसको note करो जल्दी से whom have you taken this 100 रुपी note ओके गाइस so whom have you taken this 100 रुपी note चलिए next देखते हैं अगला तुमने यह तो हो गया आपको यह 100 रुपी का note किस ने दिया है आपको यह 100 रुपी का note किस ने दिया है है ना तो मतलब किस ने मतलब वू किस से स्टाट होगा वू से स्टाट होगा आपको यह 100 रुपी का note किस ने दिया है बताई क्या होगा वह एज गिवन इस नहीं आएगा हां गिवैं गिवैं यू हां यस तो आयए दिखी है पर क्या वनेगा यहां पर बनेगा वू एक सेकन यहां बनेगा वू है गिवन यू इस 100 रुपी नोट, बिल्कुल सही Who has given you this 100 रुपी नोट ओके थोड़ा सा आराम से बनाईए, जल्द बाजी नहीं करिए Who has given you this 100 रुपी नोट, तुम्हें किसने बुलाया है Who called you गलत कह दिया आपने, आपको 0 मिल चुके हैं यहाँ पे, तुम्हें किसने बुलाया है, आपने has, have का इस्तमाली नहीं किया, बिल्कुल 0 मिल गए Who has called you Okay, who has called you अब आपने सही बुला, who has called you Okay, who has called you, चलिए, आपको किसने बुला, आप, आपने किसको बुलाया है, ध्यान से, किसको आपने किसको बुलाया है To whom फिर से आपने to whom के दिया To whom का मतलब होता है, जिसको To whom का मतलब होता है, जिसको और बात यहां हो रही किसको की तो पर दे कहां से सुरू होगा, whom कहां से स्टार्ट होगा, हाँ Whom Whom have you called to Whom have you called to सिर्फ called Whom have you called, बिल्कुल सही whom have you called बिल्कुल सही है whom have you called और फिर question mark उसने यह कारे कैसे किया है उसने यह कारे कैसे किया बताइए how has he done this work आपने कहा देखिए how has he or she done this work बिल्कुल सही how has she done this work अब वह कहां गया है अब वह कहां गया है where has he gone now विल्कुल सही where has he gone now तुम कौन सी फिल्म तुमने कौन सी फिल्म देखी है which film has you watched अच्छा you के साथ अब क्या लगा रहे है which film have you watched या have you seen exactly which film have you seen विल्कुल सही है which film have you seen बिल्कुल सही है तो ये देखा आपने exercise 8 हमने कर ली है अब हम चलते हैं sorry exercise 9 कर ली है अब हम चलते है exercise 10 की और जिसमें हम interrogative negative sentences यहाँ पे हम डील करेंगे interrogative negative sentences ओकी गाईज तो चलिए start करते हैं exercise 10 क्या तुम कभी दिल्ली नहीं गए हो have you never gone to Delhi क्या तुम कभी दिल्ली नहीं गए हो have you never gone to Delhi have you never have you never gone to the Delhi have you never gone to the Delhi बिल्कुल सही है have you never gone to the Delhi बिल्कुल सही क्या तुमने कभी लंदन की share नहीं की है share मतला share करना तो अब जानते हैं न सेर करना क्या होता है सेर सापाटा घूमना फिरना है ना विजिट करना कभी लंदन की सेर नहीं की है आपने कह दिया है विजिट दा लंदन अच्छा ठीक है तो आपने देखे कुछ गलती यहां पर ऐसा कर रहे हैं आप आप फॉर्मिट ब्रेक कर रहे हैं यहां पर है ना आपको लग रहा है आपकी गलती चलिए देखते हैं देखे हैं विजिटेड लंदन थर्ड फॉर्म लगनी है आप है विजिटेड लंदन इसको नोट करिए देखे बच्चों एक चीज़ मैं आपको बताओं देखे यहां पर दो वर्ड है कभी आया है पहले और फिर आया है नहीं तो बच्चे राते हैं थिपर कभी और बाद में आगया नहीं किया तुम्नें कभी लंदन की सेर नहीं ह किया तो Have you never? क्योंकि कभी भी आ गया नहीं भी आ गया तो मिल करके क्या बन गया? कभी नहीं, कभी नहीं और कभी नहीं को क्या बोलते हैं? Never, क्या बोलते हैं? Never So, क्या बन जाएगा इसका English conversation? इसका बन जाएगा Have you never visited London? Okay? Have you never visited London? यह दूसरा बनेगा Have you not जो आप गलती कर रहे थे Have you not Have you not फिर असके बाद आएगा विजिटेद London Ever Have you not विजिटेद London Ever क्या तुमने कभी London की सेर नहीं की है मतलब Have you not विजिटेद London Ever उपर वाला भी सही है ये वाला भी सही है है ना दोनों सही है ये भी सही है और ये भी सही है Have you never विजिटेद London ये भी सही है शौट में है And have you not विजिटेद London Ever आप क्या कर रहे थे Ever को आप यहाँ पल ला रहे थे Have you ever not विजिटेद London नहीं ऐसा नहीं Have you not विजिटेद कभी subject के साथ मेसा क्या आएगा यहाँ पर Not आएगा subject के बाद में क्या आता है याद है आपको format पढ़ा है थे subject के बाद में Not आएगा चली अगला करते है तुमने कठेन परिश्रम क्यों नहीं किया कठेन परिश्रम को हाड़ वर कलते हूँ Yes Why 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 have you not Why have you not Why have you not आचा करना को सूच रहा हूँगा किया को तो do do के बाद होता है did और थर्ड फार्म होता है done Yes Why have you not done the hard the hard work नहीं आएगा only hard work आएगा Why have you not worked hard कल लोगे है ना Why have you not worked hard है ना worked लगा दीजिए बात एग है यह done hard work उभी चल जाएगा So Why have you not worked hard इसको नोट करिए अच्छा कोशन है यह Why have you not worked hard तुमने कठेन परिश्रम क्यों नहीं किया Why have you not worked hard Why have you not worked hard चले नेक्स कोशन की और बढ़ते हैं तुमने वह फिल्म क्यों नहीं देखिये तुमने वह फिल्म क्यों नहीं देखिये हां सीन बिल्कुल सही वाई हाव यू नॉट सीन कह लो या वाज्ट कह लो एना दैट मुवी एक्षुली मुवी को पूरा देखा जाता तो मुवी को आजकल हर कोई वाच दा मुवी आजकल टीवी में देखा होगा वाच फुल शो वाच अमाजन प्राइम है ना चलेगा अगले क्यों बढ़ते हैं क्या इस घर में कोई नहीं आया है क्या इस घर में कोई नहीं आया है कोई नहीं आया है हाँ क्या इस घर में कोई नहीं आया है जस बताईए कोई नहीं सिंगुलर का सेंस लेता है कोई नहीं किसका सेंस लेता है सिंगुलर का तो यह स्टार्ट होगा हैज से किसे स्टार्ट होगा हैज से बताईए, has, nobody, come, came, come, has nobody come in this house, okay, देखिए, आपने बुला, has nobody, है ना, कोई नहीं, याने की no one लगाईए, okay, nobody भी सही है, है ना, has no one come into this house, या in this house भी चलेगा यहाँ पे, into मतलब चल करके आना, बाहर से अंदर आना, तो into भी सही है, है ना, so has no one come into this house, ठीक है ना, come into this house, है ना, घर के अंदर आने में into ही ज्यादा तर लगता है, चले, next देखते हैं अगला, उसने नई कार क्यों नहीं खरीदी है, उसने नई कार क्यो a new car, why has he not purchased a new car, why has he not bought a new car, देखी, कार के लिए बहुत लगता है, परचेस, है ना, कार के लिए बहुत लगाईए, हाँ ठीक है, चलो, कोई बहस नहीं करेंगे इस बात पर, why has he not bought a new car, या purchased a new car, वैसे जादा तर मैंने सुना है, कार के लिए, बड़ी चीजों के लिए बंगली के लिए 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 बंगली के ल क्यों नहीं लगाई ओके फटकार अनिए डाटना 5 वही वही बद रहें ने çalış और थेटर कार नहीं होता बाई है ना हाट रिबूग्ड ठीक डा क्या होता है इसको क्ईहर समें क्या बोलते है यह जाष Está हाँ चलिए बताइजिये Master यी ने उसे हिगा बहुरन लगाई तो लगेगा सीधे तू नहीं लगेगा रिबग्द हिम ओके वाई है एस दटीचर नौटर भीड़ को फटकार लगाना फटकार लगाना फटकार नहीं कि डांटना नाफना बहुत गंदे तरीके से राटने को बोलते हैं बच्चों माफ कीज़ें कि इसको रिबुक्ड बोलते हैं, इसको रिबग्ड नहीं बोलते हैं, मैंने गलती से रिबग्ड बोल दिया था, but it is called रिबुक्ड, okay, so why has the teacher not rebuked him, रिबुक्ड नहीं फटकार लगाना, जोर से डाटना, बहुत खतरनाक तरीके से डाटने को हम फटकार लगाना बोलते हैं, चलिए अगला है, उस लड़के ने यह novel क्यों नहीं पढ़ा है, उस लड़के इने यह novel, novel एक बड़ी सी किताब आती रही है, जिसमें हिंदी में इसको novel को उपन्यास बोलते हैं, इंग्लिश में novel ही होता है, इंग्लिश में novel ही बोलते हैं, ह रेड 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 ही होती है रहा इस नॉबल इस नॉबल ओक रहे देख क्या होगा रेखे इसका इंगलीस कनवर्जिशन वाई हैस देट बॉइ उस लड़के ने तो दैड बॉई आएगा आपने गलती कर दिया है तो Why has that boy not read this novel? Not read this novel. यह novel, यह novel का है, this novel. Okay, novel की spelling देख लीजे, N-O-V-E-L, N-O-V-E-L, N-O-V-E-L. Novel को हिंदी में क्या बोलते है, उपन्यास, क्या बोलते है, उपन्यास. एक बड़ी सी, बहुत बड़ी-बड़ी कहानियां हो चलती रही है पहले, वो उसको उपन्यास बोलते हैं, मैं कभी कोई पुरानी उपन्यास मेलेगी, तो मैं आपको जरूर दिखाऊँगा. Why has that boy not read this novel? Okay, उस लड़के ने यह novel क्यों नहीं पड़ी? Why has that boy not read this novel? चलिए, अगले question की और चलते हैं, उस लड़की ने इस कमरे में डान्स क्यों नहीं किया है? उस लड़की ने इस कमरे में डान्स क्यों? क्यों से स्टार्टों का बोलिए? Why has that girl not danced in this room? बिल्कुल सिख सर मार दिया, आपने बहुत बढ़िया. Why has that girl not danced in this room? बिल्कुल सही बताया आपने. चलिए, अगला देखिए, अगला है, किसने दुकान से किताबें नहीं खरी दी हैं? किसने दुकान से किताबें नहीं खरी दी हैं? बोलिए. Who has not purchased the book from the shop? बिल्कुल सही इसमें भी full marks आपको मिलेंगे. Who has not bought the books? यहाँ पर purchased भी सही है. purchased the books from the shop. इग्जेक्टली बिल्कुल सही बताया आपने. तो यहाँ पर हमारी exercise number 10 complete हो चुकी है. इस तरीके से हमने present perfect के भी सारे के सारे कर ली हैं. Guys, thank you so much for being with Yubraaj Batch and location unlimited studies zone. फिर मिलेंगे धन्यवाद.